हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के बारे में, जहां पे कुछ एक सौ बत्तीस एग्जीक्यूटिव पोस्ट निकली है। तो इस वीडियो में जानेंगे कि किस तरह से आपको अप्लाई करना है, किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, किस तरह से आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, पेमेंट कैसे करना है, डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करने हैं, ये सारी की सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर होने वाली है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही साथ ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन रिलीज हुई है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से हम फॉर्म को भर सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपको येलो कलर का जो बटन दिख रहा है, ठीक है, सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है और जहाँ पे लिखा है click here to new registration, तो न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम यानी फर्स्ट नेम जो भी है वो आपको डालना है। उसके बाद कंफर्म कर देना है। अगर आपका कोई मिडल नेम है तो आपको डालना है, वरना नहीं डालना है, ठीक है। मिडल नेम है तो आपको डालना है, कंफर्म करना है। लास्ट नेम है तो डालना है, नहीं और उसको कंफर्म कर देना है, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे आपको नाम डालना है और फिर आपका फुल नेम शो होने लगेगा। उसके बाद आपको फ़ोन नंबर यानी मोबाइल नंबर डालना है यहाँ पे और उसको कंफर्म कर देना है, ठीक है। कंफर्म करने के बाद आप अल्टरनेट कोई मोबाइल नंबर डाल सकते हैं या, ठीक है, और नहीं तो ये ऑप्शनल है, इसे छोड़ भी सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद ईमेल आईडी डालना है, एट the rate से पहले वाली चीज़ डालनी है, एट the rate Gmail आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको कंफर्म कर देना है, यहाँ पे एट the rate Gmail पूरी डालनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिक्योरिटी कोड डालना है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको आप फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। तो ध्यान रखना जो फोटो का साइज होगा वो बीस से पचास के बी का बीच होगा। तो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है फोटो और फिर यहाँ से आपको सिग्नेचर, और सिग्नेचर का साइज दस से बीस के बी का होगा। तो ये आपको करने के बाद क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है, कुछ ऐसा दिखेगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके फोटो सिग्नेचर अपलोड हो गए। आपसे कुछ फिर डिटेल्स मांगी जाएगी, जैसे कैटेगरी क्या है आपकी, आप जनरल में हो या इकोनॉमिकल वीक हो, ओ बी सी हो, एस टी हो, एस सी हो, जो भी हो आपको वो सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको आगे इन्फॉर्मेशन देनी है। अगर आप डिसेबिलिटी में आती हो, आपके पास फोर्टी परसेंट से ज़्यादा डिसेबिलिटी है तो आपको येस करना है, ठीक है। उसके बाद आपको बताना है कि आपको किस तरह की डिसेबिलिटी है, ठीक है। और ये ऑप्शनल उसी में आता है, अगर आप इफेक्टेड हो तो येस करना, वरना नो कर देना, ठीक है। तो सिंपली अगर डिसेबल हो नहीं हो तो आप उसकी अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद अगर आप अंडर सेक्शन दो हज़ार सोलह के एक्ट के अनुसार आर पी डब्ल्यू डी में या डिफेक्टिव आते हो या फिर डिसेबिलिटी है आपको, तो आप येस कर सकते हो, ठीक है। अदरवाइज आप नो कर सकते हो, ठीक है। येस करोगे तो आपको ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी पड़ेगी। अगर आपको एग्जामिनेशन में कोई कंपनसेटरी चाहिए तो येस करना, ठीक है, अदरवाइज आप नो कर सकते हो, ठीक है। और डिसेबिलिटी अगर नहीं आपको तो सिंपली आप नो कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको सेलेक्ट करना है रिलीजन, किस रिलीजन से हो आप, तो यहाँ पे आपको रिलीजन सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, जिस भी रिलीजन से हो। उसके बाद अगर आपके परिवार में कोई एक्स सर्विसमैन हो तो आपको यस करना है, ठीक है। यस करोगे तो यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कि उन्होंने कितने पीरियड ऑफ सर्विस यानी कब काम किया, कितने दिनों तक, कितने महीनों तक काम किया। नहीं है तो सिंपली नो कर सकते हो, ठीक है। अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो तो आपको यस करना है, ठीक है, वरना आप नो कर सकते हो। उसके बाद आपको सेलेक्ट करना है कि आप स्टेट कौन से में कहाँ रहती हो, ठीक है, तो वो आपको बताना है।
तो यहाँ से सेंटर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको जॉब लोकेशन सेलेक्ट करनी है, ठीक है। तो यहाँ से आपको जॉब लोकेशन सेलेक्ट करनी है, तो जो जिस भी जॉब लोकेशन को आप सेलेक्ट करना चाहे उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है, ठीक है, जहाँ भी आप सेंटर एग्जाम देना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पे जॉब लोकेशन, यहाँ से स्टेट सेलेक्ट करना है, ठीक है, यहाँ से आपको ब्रांच सेलेक्ट करनी है। तो आपको ऐसे तीन बार सेलेक्ट करना है, आपको तीन प्रेफरेंस देनी है। तो यहाँ से आप अपने हिसाब से जो भी स्टेट में देना चाहते हैं उसको आप दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको वही आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है जहाँ भी आप करना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोबारा सबको स्टेट सेलेक्ट करना है, इधर सर्कल था, इधर स्टेट है, ठीक है। यहाँ पे आपको ब्रांच है कि किस ब्रांच में जाना चाहते हैं आप, ठीक है। तो सेम आपको थर्ड लोकेशन भी आपको फटाफट सेलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। तो जो भी लोकेशन में आप काम करना चाहें, ठीक है, आपको यहाँ से स्टेट सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ से स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको ब्रांच सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो इस तरह से आप प्रेफरेंस दे सकते हैं अपनी जॉब लोकेलिटी के, तो ध्यान से दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप इंडिया में कहीं भी काम करने के लिए रेडी है तो येस करिएगा, और नहीं करने के लिए रेडी है तो नो करिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है, यहाँ से आप डेट सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से आप मंथ सेलेक्ट कर सकते हैं, और यहाँ से आप ईयर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से ईयर, डेट और मंथ सेलेक्ट करने के बाद आपकी एज आ जाएगी, शो होने लगेगी। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, ठीक है। आपको यहाँ से जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल जो भी है आपकी। उसके बाद आपके पास कोई ट्विन ब्रदर है या सिस्टर है तो आपको येस करना है, अदरवाइज नो, ठीक है। उसके बाद जेंडर ऑफ ट्विन, अगर आपको जेंडर बताना है उसका और उसका नाम बताना है, ठीक है, नहीं है तो सिंपली नो करिएगा। उसके बाद आपको मैरिटल स्टेटस बताना है अपना, आप शादीशुदा हैं या नहीं है वो बताना है। उसके बाद आपको फादर नेम बताना है यहाँ पे आपको अपना, ठीक है। तो आप ये फॉर एग्जांपल आपके फादर का नेम जो भी है, मैंने रैंडमली लिख लिया है एक नाम, ठीक है। तो वो आपको यहाँ पे फादर नेम लिखना है, यहाँ पे आपको अपनी माता जी का नाम लिखना है, ठीक है। तो मैं एक रैंडमली नाम ले लेता हूँ कोई भी, तो यहाँ पे आपको अपनी माता जी का नाम लिखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस देना है, ध्यान रखिएगा आपको कम से कम एक लाइन का एड्रेस तो देना ही है, और आप मैक्सिमम तीन लाइन यूज़ कर सकते हैं एड्रेस को देने के लिए, और एक लाइन में आप पैंतीस करेक्टर ही यूज़ कर सकते हैं, तो इस बात का ध्यान दीजिएगा। एड्रेस फुल डालिएगा अपना, इंपॉर्टेंट होता है एड्रेस। उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट डालनी है जिस डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं, फॉर एग्जाम्पल आप सोनीपत में रहते हैं, ठीक है। और स्टेट आप यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको पिन कोड डालना है, फॉर एग्जांपल आपका कोई पिन कोड है वो आपको यहाँ पिन कोड डाल देना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस दोनों सेम है तो आपको येस करना है, नहीं तो आपको दोबारा आपको ये परमानेंट एड्रेस पूरा फिल करना है, ठीक है, जहाँ पे आपका परमानेंट है। उसके बाद यहाँ पे आपको मैं इसको परमानेंट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, चूज़ करना है कि आप जी एस टी जो होगा वो कहाँ पे आएगा आपका। उसके बाद वैलिडेट करनी है अपनी डिटेल्स को, उसके बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद save and next, simple save and next करने के बाद अब आपको यहाँ से अपनी डिटेल्स बतानी है, ठीक है। तो ग्रेजुएशन आपको डाली है तो आपको बताना है कि ग्रेजुएशन आपने किस सब्जेक्ट से की है, तो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, किस स्ट्रीम से की है वो भी बताना है आपको। उसके बाद यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम, बोर्ड का नाम जहाँ से आपने किया है। उसके बाद यहाँ पे किस डेट में आपने पास किया है वो आपको बताना है, ठीक है। तो डेट ऑफ पासिंग यहाँ पे आपको बताना है। यहाँ से आप मंथ कर सकते हैं, यहाँ से आप ईयर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको क्लास या ग्रेड सेलेक्ट करनी है, तो जिस भी कौन सी क्लास आई है आपकी वो सेलेक्ट करनी है आपकी, first class, second class, third class. उसके बाद यहाँ पे आपके पास कोई एक्सपीरियंस है या आपने कोई इंटर्नशिप वगैरह की है तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको नेम ऑफ एम्प्लॉय, यहाँ पे डेजिग्नेशन डालनी है, किस पोस्ट पे थे आप। अगर आप प्रेजेंटली वर्किंग हैं तो आपको येस करना है, वरना नो कर सकते हैं। अगर आप येस करेंगे तो आप देख सकते हैं कि आपको बस डेट बताना है कि कब से स्टार्ट किया। अगर आप नो करते हो तो आपको बताना पड़ेगा कि टाइम पीरियड क्या था, कब से स्टार्ट किया आपने और कब तक किया। तो यहाँ पे आपको डेट सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको बताना है नेचर ऑफ ड्यूटीज़, यानी आपकी ड्यूटीज़ क्या क्या थी, ठीक है, आपका काम क्या था, रोल क्या था आपका उसमें, ठीक है, तो वो आपको बताना है। उसके बाद अगर आपने छोड़ा उसको तो छोड़ने का रीज़न क्या था कि कंप्लीट हो गया था, ठीक है, रीज़न बताना आपको छोड़ने का कि वो कंप्लीट हुआ या फिर कोई अपने वजह था वो छोड़ना, तो आपको बताना है। अगर कोई और इंटर्नशिप ऐड करिए आपने तो ऐड मोर कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो लैंग्वेज यहाँ से सेलेक्ट करनी है जो आपको आती है, एटलीस्ट टू लैंग्वेज तो आप कर ही लीजिएगा क्योंकि हिंदी इंग्लिश नॉर्मल है हमारे यहाँ, तो आप रीड राइट स्पीक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे आप, ठीक है, यहाँ पे आपको इंग्लिश टाइप करना है। उसके बाद रीड राइट और स्पीक कर सकते हैं तो आप ठीक करिए। उसके बाद आपको थर्ड लैंग्वेज अगर आती है कोई सी भी तो आप उसको बता सकते हैं उसके बारे में आपको क्या आता है, रीड आता है, राइट आता है। उसके बाद वैलिडेट करनी है अपनी डिटेल्स को, ओके कर देना है सिंपली, ठीक है, और फिर सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो इतना ही सिंपल है फॉर्म को भरना जितना आप देख पा रहे हैं। और सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद ये सारी डिटेल्स आ जाएगी आपकी। तो सिंपली आप चेक कर लीजिएगा। चेक करने के बाद आपको I agree करना है डिक्लेरेशन फॉर्म पे। उसके बाद अगर एडिट करना है तो बैक, वरना आप कंप्लीट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कंप्लीट रजिस्ट्रेशन करने के बाद कोई चेंजेस नहीं होगा, ध्यान रखिएगा, इसलिए आप चेक कर लीजिएगा अच्छे से एक बार। ओके करने के बाद आपको यहाँ पे लेफ्ट थंब इंप्रेशन देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लेफ्ट थंब ऐसे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको हैंड रिटन डिक्लेरेशन देना है, यहाँ पे लिख के बताना है कि आपने जो चीज़ किया है वो सब सही दिया है। उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी कोड डालना है और सेव एंड नेक्स्ट डालना है, ठीक है। तो किस तरह से आपको लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको अपलोड करना है, ये सारी की सारी डिटेल आपको यहाँ मिल जाएगी guidelines guidelines for document upload पे। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा फोटो कैसे अपलोड करनी है, थंबनेल की और डिक्लेरेशन की, और डिक्लेरेशन में क्या लिखना है वो आपको इस पीडीएफ से पता लग जाएगा। उसके बाद सिर्फ लिखने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, सेव एंड नेक्स्ट करना है, ठीक है, सेव एंड नेक्स्ट करना है, ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी कोड डालना है।
ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो सिक्योरिटी कोड दिख रहा है वही आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। तो सिक्योरिटी कोड डालने के बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक करना है, ओके कर देना है। अब आपको तीन सौ रुपये पेमेंट करना है, तो थोड़ा सा टाइम लेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शंस होने लगेंगे, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ठीक है, अदर बैंक का डेबिट कार्ड है, इंटरनेट बैंकिंग है, वॉलेट कैश है, ठीक है, क्यू आर कोड है, ठीक है, यू पी आई है, बहुत ऑप्शन है आपके पास पेमेंट करने का। तो जो भी ऑप्शन आपको वैलिड लगे, उचित लगे, ठीक है, अवेलेबल हो, उससे आप कर सकते हैं। अगर आप डेबिट कार्ड ऑप्शन चूज़ करते हैं तो सिंपली आपको कार्ड नंबर देना होता है, यहाँ पे एक्सपायरी डेट बतानी होती है, मंथ ईयर, यहाँ पे सी वी बतानी होती है, यहाँ पे कार्ड होल्डर जिसका आप कार्ड यूज़ कर रहे हैं उसका नाम। उसके बाद मेक पेमेंट करना है, आपके पास एक ओ टी पी आएगा और ओ टी पी भी लेने के बाद आप सक्सेसफुली रजिस्टर कर सकेंगे, ठीक है। तो अगर ये इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन अगर आपको काम की लगी हो, ठीक है, तो इसको शेयर कीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और अपने उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा इस वीडियो को जो ग्रेजुएट हुए हैं या ग्रेजुएट हाल ही में हुए हैं, ठीक है, ताकि ये इन्फॉर्मेशन उनसे मिस ना हो और वो भी इन अपॉर्चुनिटी।